नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको General Store के व्यवसाय के बारे में बताऊंगी कि यह व्यवसाय कैसे कर सकते हैं, इसके लिए सरकार कितना लोन देती है और इसके लिए किन किन प्रक्रियाओं की आवश्यकता होती है। पर इसको बताने से पहले मैं यह कहना चाहूँगी कि जिन जिन व्यूवर्स ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ वो पहले सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि मेरे लेटेस्ट वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। तो चलिए अब मैं आपको किराना दुकान के व्यवसाय के बारे में बताती हूँ। तो दोस्तों, General Store खोलने की प्रक्रिया बहुत ही आसान है। यदि आप General Store का पूरा बिजनेस प्लान बनाकर यह स्टोर खोलें तो आपका लाभ ही लाभ प्राप्त होगा। आज दुनिया में ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है जिसे दुकान से कुछ खरीदना ना पड़े। व्यक्ति को गृहस्थी के हर सामान, चावल, दाल, तेल, साबुन आदि खरीदने के लिए दुकान जाना ही पड़ता है। बड़े-बड़े दुकानों को देखकर आपको घबराने की ज़रूरत भी नहीं है, क्योंकि बड़े-बड़े दुकानों से ज़्यादा छोटे-छोटे दुकानें चलती हैं। बस आपको अपनी दुकान को चलाने के लिए समय के अनुरूप ढालना आना चाहिए। उद्यमी को दुकान खोलने के लिए कौन-कौन सी प्लानिंग करनी चाहिए? उद्यमी को अपनी जानकारी बढ़ाने के लिए कुछ बातों का पूरा ध्यान रखना चाहिए, जैसे दुकान का किराया, इंटीरियर काम कराने में आने वाला खर्चा, सामान भरने में आने वाला खर्चा, आंशिक ग्राहकों की लिस्ट और दुकान से होने वाली कमाई आदि। इससे उद्यमी को दुकान से होने वाली कमाई और खर्चे का अनुमान हो जाएगा और वह उसी आधार पर पैसे का प्रबंध कर सकेगा। किराना दुकान के लिए कौन सी जगह उपयुक्त रहेगी? दुकान के लिए जगह की खोज ध्यान से करना चाहिए। दुकान ऐसी जगह खोले जहां अन्य किराना दुकान ना हो। आपको अपने दुकान में सभी तरह के अनाज से लेकर सुई तक सब रखना पड़ेगा और आपको ग्राहकों से सलीके से बात करना आना चाहिए ताकि ग्राहक ज़्यादा से ज़्यादा आपकी दुकान पर आए। आप किराना दुकान के लिए जगह किराए पर भी ले सकते हैं। अगर आपने जगह का चुनाव कर लिया है तो अगला स्टेप है उस जगह में किराए का शॉप देखना जिसे बिजनेस हेतु किराए पर ले सकें। शॉप किराए पर लेते वक्त शॉप ऑनर के साथ अग्रीमेंट अवश्य कर लेना चाहिए, क्योंकि General Store Business एक ऐसा बिजनेस है जिसमें ग्राहकों के साथ रिलेशनशिप बनाने और प्रॉफिट कमाने में थोड़ा समय लग सकता है और इस बीच कहीं शॉप ओनर आपको दुकान खाली करने के लिए ना कह दे, इस बात का आपको ध्यान रखना होगा। आपको दुकान की सजावट के लिए भी ध्यान देना होगा। आपको सामान को दुकान में ऐसे सजा के रखना पड़ेगा जिससे ग्राहकों को सामान ठीक से दिखाई दे सके। ग्राहक किसी वस्तु को तब खरीदता है जब उसे वह दिखाई देता है।
बाहरी आकर्षण और ग्राहकों को सामान जल्दी से उपलब्ध कराने की दृष्टि से भी इंटीरियर डिज़ाइन बेहद महत्वपूर्ण होता है। से छः लोग अगर एक समय में दुकान में पाँच से छः लोग आ जाएं तो भी उन्हें सामान जल्दी मिल सके, इस बात का ध्यान रखना चाहिए। किराना दुकान के व्यवसाय के लिए सप्लायर्स की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। आपको अपने दुकान में पूरा सामान भरने के लिए ऐसे सप्लायर्स ढूंढना चाहिए जो उचित दामों में जनरल शॉप के लिए सारा सामान दुकान में ही उपलब्ध करा सके। सामान की बिक्री के लिए कौन सी बातें ध्यान में रखें? जब दुकान में सामान भर जाए तो सामान बेचना शुरू कर देना चाहिए और इस बात का ध्यान भी रखना चाहिए ऐसे कितने लोग हैं जो दुकान पर नियमित तौर पर आते हैं और वो किन चीज़ों को ज़्यादा खरीदते हैं। जिन चीज़ों की ज़्यादा मांग हो उसे हमेशा दुकान में भरा रखना चाहिए और कभी वे क्रेडिट में या उधार की गुंजाइश करें तो उन्हें दे देना चाहिए। अगर दुकान ठीक से चले और कमाई हो तो ठीक है, नहीं तो एक दो महीने देख लेना चाहिए, क्योंकि शुरुआती दिनों में थोड़ी कठिनाई तो हर बिजनेस में आती है। बस आपको थोड़ा धैर्य रखना पड़ेगा। जनरल स्टोर्स के व्यवसाय के लिए सरकार कितना लोन देती है? प्रधानमंत्री मुद्रा बैंक हमें पचास हज़ार से लेकर दस लाख तक का लोन देती है, बिना किसी सिक्योरिटी के। आपके बिजनेस का जितना बजट होगा बैंक उतना लोन देगी और उस पर पच्चीस प्रतिशत की छूट भी देगी। और छोटे उद्यमियों के लिए तो बैंक की कई स्कीम भी चला रही हैं। उम्मीद है दोस्तों आपको यह मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब करने के लिए आप मेरे चैनल पर जाकर सब्सक्राइब का जो लाल बटन है उस पर क्लिक कर सकते हैं। आप मेरे वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं और कोई सवाल हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख भी सकते हैं, उसका मैं जवाब ज़रूर दूंगी। तो मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो के साथ जिसमें मैं आपको एक नए नए बिजनेस आइडियाज़ के बारे में बताऊंगी। तब तक के लिए धन्यवाद।